नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हमारे सिंधी स्पेशल प्याज का पुलाव और इसके साथ हम खाते हैं मसालेदार आलू। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। तो सबसे पहले हम प्याज का पुलाव बनाएंगे। उसके लिए आपको गैस को ऑन कर लेना है, कढ़ाई रख देनी है, तीन चम्मच तेल डालकर जैसे ही गर्म हो जाए आधी चम्मच जीरा, एक तेज पत्ता, दो दालचीनी के टुकड़े, पाँच से छः साबुत काली मिर्च, तीन से चार लौंग और ना यहाँ पर ना मैंने तीन से चार प्याज को लंबा काट लिया, ये डाल देंगे और अच्छे से प्याज को एकदम लाल हो जाए तब तक आपको पकाना है। आप देख सकते हैं चलाती जा रही है और प्याज कुछ इस तरह से हो जाए ना एकदम बढ़िया लाल, तो इसके अंदर आपको डाल देना है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपने स्वाद के अनुसार कम डाल सकते हैं। और बस अब इसके अंदर आपको डाल देना है पानी। तो यहाँ पर मैंने डाला है इसके अंदर दो कप पानी, अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्ची। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हरी मिर्ची के बाद आधी चम्मच साबुत धनिया और स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स कर लेना है, ढककर इसे पानी को गर्म होने देना है। और यहाँ पर ना मैंने चावल ले लिए थे, आप बासमती छोटे जो आपके घर पे इस्तेमाल होते हैं आप वो ले सकते हैं। तो ये चावल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया तीन से चार पानी से। और बस अब ये चावल को आपको डाल देना है, अच्छे से मिक्स करना है और इसे खुला ही आपको पकाना है, बीच बीच में चलाते हुए जब तक इसका पानी इस तरह से सूख जाए ना तब तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन ना इसे खुला आपको पाँच से छः मिनट तक इसी तरह से पकाते रहना है। जैसे ही पानी सूख जाए ढककर इसे धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाए। ध्यान रखिएगा बिल्कुल धीमी आंच होनी चाहिए। पाँच मिनट तक पकाना है। जब तक ये पक रहा है मैंने यहाँ पर आलू ले लिए है पाँच से छः मीडियम साइज़ के, इसे छील कर इसके टुकड़े कर लेने हैं। और बस अब हम गैस को ऑन कर देंगे, कढ़ाई रख देंगे, इसमें थोड़ा सा तेल डालकर आलू डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे स्वाद के अनुसार, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढककर इसे हम पकने देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नमक डालने से क्या होता है ना, जल्दी से ये पक जाते हैं। तो मध्यम आंच पर आपको इसे पकाना है जब तक वो गल नहीं जाता है। और आप देख सकते हैं हमारा जो पुलाव है ना एकदम खिला खिला मज़ेदार तैयार है। तो गैस को बंद कर ले और इसे ढककर फिर से पाँच मिनट तक रख दे ताकि अंदर तक सारे फ्लेवर चले जाए, पर गैस को बंद कर लेना है। यहाँ पर आलू भी आप देख सकते हैं अच्छे से गल गए हैं। तो बस इसे हमें एक इस तरह से निकाल लेना है और वो जो एक्स्ट्रा का कढ़ाई में ऑयल है ना वो निकाल कर पूरा निकाल लेना है और फिर से ये आलू को आपको वही कढ़ाई में डाल देना है, क्योंकि ज़्यादा ऑयल नहीं सही लगता है। तो बस इस तरह से कढ़ाई में फिर से आपको आलू डाल देने हैं। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और आमचूर पाउडर। एकदम चटपटा स्वाद आता है इससे। अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये सारे मसाले नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। तो लीजिए तैयार है सिंधी स्पेशल ये बढ़िया सा प्याज का पुलाव और इसके साथ ये मसालेदार आलू। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। ये दोनों खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। इसके साथ आप दही भी ले सकते हैं और अचार भी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कैसी लगी वीडियो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.